येशु का कुरूस मा चढ़ाव जा था। इनी क्षामा कर। उन्हें मोरी कपड़ा का आपस मा बात लई हीं। अब मोरी कपड़ा के लाने चिठ्थी डल हीं। उन्हें दूठ्थी डाकु भी रहें। जिनी सेनिक वह समय मा प्रूस मा चढ़ाय रहा। उन्ही येशु के दोनों तरब रखे रहें। उन्हें से एक ठी डाकू येशु के मजाग उड़ाईस। पर दूसर कहिस। काते नई डढ़ते हस की परिमात्मा तो ही धन्द दई ही। हम बहुत सारा बुरा काम करे के दोशी हवन। परिया मने निर्दोश हबा। फिर वह येशु से कहिस। जब ते अपन राज जिमा आये। तकरिप्या मोहियाद रखे। येशु जवाब दईन। अगर ते परिमात्मा के बेटबा हस। तकरूश से निचे उतर आ और खुद का बचा ले। तब हम तोरी पर विश्वास करब। तब वह पुरा देश के आकाश पुरा-पुरा काला होईगा। भले वह दुपहरी के समय रऊ हा। ये दुपहरी के समय काला होईगा रऊ हा। अग तीन घंटा तक ऐसे ही रहो आए। तब येशु पुकार के कहिन पुरा होईगा। ये पीता, मैं अपन आत्मा तोरे हाथ मा सवपत हूँ। तब उं अपन मुंडी का जुकाईन और अपन प्राण का त्याग दैन। जब उं मरेता एक्ठे भूकम आओ। वह बड़ा परदा जौन पर्मात्मा के उपस्थीती से मनेन का अलग करत रऊ हा। उपर से नीचे तक हटके दू टुकडा होईगा। अपन मृत्यू के बाद युशु मनेन के लाने पर्मात्मा के पास आमा के रास्ता खोल दैन। जब युशु के निगरानी करा बाले एक ठेसे नीच जोन कुछु भर रहो हा। ये सब देखिस, सवकहिस, सचमुच ये मनेनिर्दोस रहो हा। ये पर्मात्मा के बेटवा आए। तब जिसुफ और निकुदेमुस नाम के दूठी यहुदी अगवा आए। उँ विश्वास करत रहे हैं कि जिसु ही मसीर रहे हैं। उँ पिला तुझ से जिसु के सरीर का मांगिन। उँ उखे सरीर का कपड़ा मला पेटिन। तब उँ उन्ही एक्थे चटान मा काट के बनाओ गरव कबर मा लेगे। अव उखे भीतर रख देन। तब उँ कबर के द्वार का बन करेके लाने एक्थे बड़ा पथर का लुड़का देन। मत्ति 27, 27-61, मर्कुस 15, 16-47, लुका 23, 26-56, युहना 19, 17-42 से बाइबल के कहाने। झाल